हेलो my dear students, आप सभी के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट है, न्यूज़ है, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो यूपी बोर्ड का जो एग्ज़ाम है वो कब होंगे, बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे। आपका एक ही कमेंट है कि सर यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम कब होगा, class tenth and class twelfth का, ठीक है। तो इसमें आज थोड़ा सा डिटेल्स में बात करते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि यूपी बोर्ड में जो class 10 है, लगभग लगभग ये बात चल रही है class 10 के जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्रमोट कर दिया जाए। अच्छा, कैसे प्रमोट किया जाएगा, तो उसके लिए जो इस बोर्ड है हमारा, उन्होंने बोर्ड ने सेंट्रल गवर्नमेंट को चार ऑप्शंस दिए कि इन चार ऑप्शंस के बिहाफ पे हम class 10 को प्रमोट कर सकते हैं। दूसरी चीज़, उन्होंने class 12 के लिए क्या बात कही है कि class 12 का एग्जाम कब होगा। तो class 12 के बच्चे भी इस वीडियो को देखें, लास्ट तक देखना इस वीडियो को, आपको क्लियर हो जाएगा कि एग्जाम्स की संभावना क्या है, ठीक है। तो अगर हम इस न्यूज़, इस अपडेट्स को देखते हैं तो कहा जा रहा है कि यूपी बोर्ड के पास बिना परीक्षा कराए हाई स्कूल के छात्रों को प्रमोट करने के चार विकल्प हैं। बोर्ड ने चारों विकल्प के संबंध में शासन को प्रस्ताव भेज दिया है। अंतिम निर्णय शासन को लेना है, मतलब गवर्नमेंट यहाँ पे फाइनल डिसीजंस लेगी कि क्या करना है, हमें एग्जाम्स किस तरीके से कराने हैं या किस तरीके से प्रमोट करना है। तो पहला विकल्प उन्होंने दिया है, फर्स्ट विकल्प उन्होंने दिया है कि छमाही तथा प्रीबोर्ड परीक्षा के आधार पर प्रोन्नत करने की चर्चा की गई है। मतलब पहला विकल्प जो उन्होंने दिया है, उन्होंने कहा कि मंथली, सॉरी, जो आपका हाफ ईयरली एग्जाम हुआ है और प्रीबोर्ड एग्जाम हुआ है उसके आधार पर आपको प्रमोट किया जाए। सेकंड उन्होंने कहा है, सेकंड विकल्प दिया है कि जैसे गुजरात बोर्ड की तरह सभी छात्रों को पिछला शैक्षिक रिकॉर्ड देखे बिना सीधे प्रमोट कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि मतलब आप प्रीबोर्ड या छमाही का रिजल्ट मत देखो, अब डायरेक्टली प्रमोट कर दो, क्योंकि बहुत सारे केसेस ये आ रहे हैं कि बहुत सारे स्कूल्स में आपका प्रीबोर्ड भी नहीं हुआ है और आपका छमाही का एग्जाम भी नहीं हुआ है। तो उस आधार पे उन्होंने विकल्प दिया है कि आप ये मत देखो कि प्रीबोर्ड में कितने मार्क्स है या आपका, अ, छमाही में कितने मार्क्स है, उसको बिना देखे आप डायरेक्टली छात्रों को क्या कर दो, प्रमोट कर दो। तीसरा विकल्प उन्होंने दिया है कि स्कूल के पिछले तीन साल के रिकॉर्ड का आधार बनाकर औसत परीक्षाफल घोषित कर दिया, जो कि सीबीएसई ने एक मीडियोकर वे यहाँ पे बनाया था कि पिछले तीन साल का उन्होंने रिकॉर्ड देखा और उसी रिकॉर्ड के आधार पर उन्होंने स्कूल से जो है, अ, छात्रों के मार्क्स मांग लिए। तो जो यूपी बोर्ड है, यूपी बोर्ड ने भी यही कहा है कि भाई देखो, एक काम करते हैं कि स्कूल का जो पिछले तीन साल का जो रिकॉर्ड है उसका एवरेज निकालते हैं और उसी एवरेज के आधार पर बच्चों का परीक्षाफल घोषित कर दिया जाए।
एक तो ये, और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट उन्होंने चौथा विकल्प जो दिया है, उन्होंने कहा है कि इंटर परीक्षा के साथ ही हाई स्कूल की परीक्षा भी कराई जाए, भले ही परीक्षा अगस्त में हो। देखो क्या है यहाँ पे, यहाँ पे जस्ट आप अगर चौथा विकल्प देखेंगे तो चौथा विकल्प वो कह रहे हैं कि इंटरमीडिएट परीक्षा अगस्त में होने तक, मतलब यहाँ पे उन्होंने क्या कहा है कि इंटर की जो परीक्षा है वो कैंसिल नहीं होगा भाई, वो अगर परीक्षा अगस्त तक भी जाती है तो अगस्त में भी हो सकता है एग्जाम, ठीक है। तो अगर इंटर के एग्जाम से अगर अगस्त में होता है तो हाई स्कूल के एग्जाम में एग्जाम को भी अगस्त में ही कराया जाए, या अगस्त के बाद सितंबर में भी जा सकता है, वो डिपेंड करेगा कोविड की सिचुएशंस क्या है, उस सिचुएशंस के आधार पर डिसीजंस लिए जाएंगे। बट चौथा विकल्प पे अगर गौर करें तो मे बी जो आपका इंटर का जो एग्जाम है वो जुलाई अगस्त में भी हो सकते हैं बेटा। तो इसलिए class 12 के जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे थोड़ा सा सीरियसली ले इस चीज़ को और अपनी प्रिपरेशंस को करते रहे बेटा, क्योंकि एग्जाम्स आपके होंगे भले वो आपके अगस्त में हो या जुलाई में हो, ठीक है। तो ये कुछ आपके कुछ अपडेट्स थे यूपी बोर्ड से रिलेटेड। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही अपडेट और अपनी class 10th and 12th के प्रिपरेशंस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग एंड जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।